इस पावडर का उपियोग, यूरिनरी ट्रेक इंफेक्शन की समस्या में इस पावडर का उपियोग किया जाता है, बेक्टिरियल इंफेक्शन की समस्या में इस पावडर का उपियोग किया जाता है, मूत्रमार्ग में किसी भी परकार का संकर्मण हो जाता है, तब डॉक्टर की दिक्कत और किस परकार की समस्या में इस पाउडर का उपियो किया जाता है या फिर मरीज को क्या दिक्कत क्या तकलीब रहता है किन-किन रोगों में इस पाउडर का उपियो करने के लिए डॉक्टर के दौरा मरीज को दिये जाता है या फिर इस पाउडर का किस परकार के र मरीज को क्या दिक्कत क्या तकलिब रहती है तब भी डॉक्टर के दोरा ये जो पाउडर है ये पेसक्राइब किया जाता है इस पाउडर का डोज क्या होता है इस पाउडर का साइड इफेक्ट क्या होता है ये पाउडर किसे लेना चाहिए किसे नहीं लेना चाहिए कितनी मात में ये powder लेना होता है इसके बारे में आज हम आपको पूरा detail से हिंदी में जानकारी बताएंगे जैसे कि इस powder का मुख रूप से उपियोग जो होता है urinary tract infection की समस्या में इस powder का उपियोग doctor के दौरा prescribe किया जाता है यानि मरीज को लेने के लिए जैसे कि अगर किसी के मूत्रमार्ग में पेसाम में जलन होना पेसाम में किसी परकार से infection हो जाना या फिर पेसाम में अगर पत्री की समस्या रहती है तो उसमें भी doctor के दौरा ये जो powder है prescribe किया जाता है या फिर kidney में किसी परकार का कोई बेक्टेरियल इंफेक्शन हो गया हो या फिर मुत्रमार्ग में किसी भी परकार का अगर बेक्टेरियल इंफेक्शन हो गया हो तो उस समस्या में डॉक्टर के दौरा ये पाउडर पेसकराइब किया जाता है यानि मरीज को ये पाउडर लेने के लिए बताया जाता है और जैसे कि पेसाब की थैली या फिर मूत्रमार्ग में किसी भी परकार से या फिर किसी भी कारड से अगर वहाँ पर बेक्टेरियल इंफेक्शन की समस्या हो जाता है तो डॉक्टर के द्वारा ये जो पाउडर है पेस्क्राइब किया जाता है। या बहुत गंदी तरह से पेसाब से बहुत आजीब तरीके स्मेल आएगी पेसाब रुक रुक करके आएगा पेसाब में जलन रहेगी आठन रहेगा काफी ज़्यादा दर्द की भी समस्या रहेगी जब वह पेसाब करने के लिए जाएगा तो इस सारी समस्याओं को ठीक करने पुर्सों में भी देखा जाता है महलाओं में भी ये समस्या होता है तो डॉक्टर के दौरा ये पाउडर पेस्कराइब किया जाता है और जैसे कि आपने देखा होगा जब कोई पेशाब करने के लिए जाता है तो उसे संका रहता है कि और भी पेशाब होने की एक तरीके से तो उस समस्या में भी डाक्टर के द्वारा ये पाउडर प्रेस्क्राइब किया जाता है आगर किसी का पैसाब रूख रूख करके आता है पैसाम में जलन होना पैसाम में चिलिकन होना यानि यूरिनरी ट्रेक इंफेक्शन जितनी भी परकार की समस्यां रहती है यूरिनरी से related इन सारी समस्याओं को ये powder जड़ से ठीक करने का काम करता है और जैसे कि यद किसी ब्यक्त के bladder में यानि अगर किसी भी ब्यक्त के जो पेसाब की थैली है यानि उसमें अगर किसी भी परकार का कोई भी infection हो जाता है तो समस्या में डॉक्त के द्वारा ये powder पेसक्राइब किया जाता है ये पेसाब की थैली से related अगर किसी भी परकार का कोई भी समस्या है तो उसे ये ठीक करने का काम करता है और इस powder का उपियोग प्रोस्टो टाइटिस की समस्या में डॉक्टर के दौरा ये पाउडर पेस्क्राइब किया जाता है जैसे कि प्रोस्टेट गेलेंड जो होता है इसमें जब सूजन की समस्या हो जाता है इससे पेसाब से जुड़ी हुई काफी ज़्यादा समस्याइं होने लगती है तब डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर पेस्क्राइब किया जाता है ये पाउडर काफी अच्छा पाउडर होता है डॉक्टर के द्वारा ये पाउडर इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए पेस्क्राइब करते हैं यानि मरीज को लेने के लिए बताया जाता है तो इंसारी समस्याओं को यह powder होता है एक पूरी तरीके से यह जड़ से ठीक करने का काम करता है। लेना होता है जैसे कि ये पाउडर आप खाना खाने के पहले या फिर खाना खाने के बाद में आदे गिलास ठंडे पानी में यानि एक परकार से हम कर सकते हैं नॉर्मल पानी में ये आप आधा से चट डालके ये सोने के बाद या फिर रात में सोने से पहले आप पी सकते हैं जैसे कि आप ये powder जब भी पीएं तब आप पेसाब करके आएं, यानि आपका bladder पेसाब की थैली है, वो एकदम खाली होनी चाहिए, यानि अगर आपको लगता है कि आप toilet जा सकते जानी जैसे आप पेसाब करने के लिए जा सकते तो आप पेसाब करके आएं, उसके बाद में आप इसे पीएं, पीने के बाद में फिर आप सो जाएं, ये powder एक परकार से काफी अच्छा powder होता है, और जैसे कि ये powder आपको साथ दिन तक जो डॉक्टर के द्वारा लेनी के लिए बताय जाता है, ये powder आपके इन सारी समस्यों को पूरी तरह से ठीक करने का काम करता है, च मेटिंग के जैसा मैसूस हो सकता है, आपका पेड़ खराब हो सकता है, आपको गैस की समस्या हो सकता है, इसके सिवा आपको और भी साइड इफेक्ट हो सकता है, इसके अलावा यद आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है, तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत पर रहसानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडसीन उपयोग करें, कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडसीन खुद से उपयोग ना करें